शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। मर्चुरी के लापरवाही के चलते मेडिकल में सुबह दो शवों की अदला बदली हो जाने से भारी हंगामा हुआ, लेकिन जब ये बात परिजनों को पता चली तो उन्होंने शवों की पहचान की, जिसके बाद दोनों शवों को उनके उनके परिजनों को सौंपा गया। बाद में शवों पर अंतिम संस्कार किया गया।
अस्पतालों की लापरवाही कभी-कभी कितना बड़ा बवाल खड़ा कर देती है, यह आज मेडिकल कॉलेज अस्पताल में हुई इस घटना से उजागर होता है। मर्चुरी की लापरवाही के चलते मेडिकल में सुबह दो शवों की अदला बदली हो गई, इस पर भारी हंगामा हुआ। वृद्धा के परिवार को उनका वास्तविक शव सौंपा गया। यह तो अच्छा हुआ कि वृद्धा का शव भी मोक्षधाम ही ले जाया गया था। देर रात में मोक्षधाम में शव का अंतिम संस्कार कर दिया गया। अजनी थाने के तहत आने वाले जय भीम नगर में एक वृद्धा महिला की बुधवार को मृत्यु हो गई थी। corona का टेस्ट करने के लिए बुधवार की रात महिला का शव मर्चुरी में रख दिया गया। उसी दिन सक्करदरा थाना के तहत आने वाले एक वृद्धाश्रम में एक वृद्ध की मौत हो गई थी। उनका भी शव मेडिकल कॉलेज की मर्चुरी में रखा गया था। सुबह दोनों की रिपोर्ट निगेटिव आई। रिपोर्ट आने के बाद वृद्धाश्रम की ओर से शव लेने के लिए एक पुलिसकर्मी पहुंचा। मर्चुरी के कर्मियों ने उसे शव दे दिया था, लेकिन गलती से वृद्ध की जगह वृद्धा का शव दे दिया गया। शव लेकर पुलिसकर्मी सीधे मोक्षधाम पहुंचा और उस शव को दफनाने की प्रक्रिया की जाने लगी। इधर जय भीम नगर के लोग जब अपने परिजन का शव लेने आए तो मामला उजागर हुआ। वे लोग परेशान हो गए। तब पता चला कि कर्मचारियों की लापरवाही से शव की अदला बदली हो गई है। इसके बाद हंगामा मच गया। खबर है कि मेडिकल से ही पुलिस जय भीम नगर के लोगों को लेकर मोक्षधाम पहुंच गई। वहां वृद्धा का अंतिम संस्कार करने की तैयारी चल रही थी। इस बीच पुलिस ने जय भीम नगर के लोगों को उनके परिजन का शव सौंप दिया। खबर है कि देर रात वृद्धा का अंतिम संस्कार कर दिया गया। nagpur के मोक्षधाम शमशान भूमि से कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.